साल दो हज़ार तेईस में मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में सूबे के मुख्य राजनीतिक दल तैयारियों में जुट गए हैं, लेकिन इस बार विधानसभा चुनावों में कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देने के लिए भीम आर्मी तीसरा मोर्चा बनाने की तैयारी कर रही है। इस तीसरे मोर्चे के लिए भीम आर्मी दलित और मुस्लिम वोटों को साधने में लग गई है। विधानसभा चुनाव में तीसरे मोर्चे की एंट्री को लेकर दलित चिंतक विजय सिंह यादव जाटव ने इक्यानवे न्यूज नाइन से खास बातचीत की।
दो हज़ार तेईस में होने वाले मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव में भीम आर्मी की एंट्री चुनाव को दिलचस्प बना देगी। मध्य प्रदेश विधानसभा में पैंतीस सीटें अनुसूचित जाति यानी एस सी रिजर्व है। इन सीटों पर भीम आर्मी अपने कैंडिडेट उतारने का फैसला कर रही है। साथ ही तीसरा मोर्चा बनाने की कवायद में जुटी भीम आर्मी प्रदेश में तकरीबन पचास लाख मुस्लिम वोट यानी दस दशमलव बारह प्रतिशत मुस्लिम वोटरों को साधने की तैयारी भी कर रही है।
इस मध्य प्रदेश के लिए सबसे बड़ी शर्म की बात यह है कि हम नब्बे परसेंट आबादी बहुजन समाज की है, पूरी नब्बे परसेंट आबादी बहुजन समाज की है। और लोकतंत्र जिसमें हम जी रहे, लोकतंत्र ये कहता है कि जिनका वोट होगा उनका राज होगा। लोकतंत्र ये कहता है कि बहुमत का शासन होगा। नब्बे परसेंट वोट मध्य प्रदेश में आपकी है। मेरे रहबर साहब काशीराम कहते थे कि अगर यू पी के बाद कहीं सबसे ज्यादा बहुजन मूवमेंट के लिए उपजाऊ धरती है वो मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश में वो बल है जिसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता। मध्य प्रदेश ईमानदार है, मध्य प्रदेश टिकाऊ है, मध्य प्रदेश में जोश है, मध्य प्रदेश में होश है।
देखिए, हमारे जो है दलितों का मध्य प्रदेश में बहुत बुरा हाल है और बुरे हाल में हमारे दोनों ही दल कांग्रेस और बी जे पी, कहने के लिए ये है कि कांग्रेस जो है दलितों का समर्थन है और बी जे पी दलितों की विरोधी है। हमारे लिए दोनों एक होने के नाते हमने अभी वर्तमान में Bhim army Azad Samaj party को अपने समाज का, विशेषकर रविदास समाज की जो डेढ़ करोड़ की आबादी मध्य प्रदेश की और डेढ़ करोड़ की आबादी आदिवासियों की और पिछड़ा वर्ग की, इन सभी ने मिलकर के हमने अभी भीम आर्मी को पूर्ण रूप से मध्य प्रदेश में सहयोग प्रदान किया है। अभी उन्नीस तारीख को चंद्रशेखर आजाद और हम एक बहुत बड़ा विशाल सम्मेलन जो शिवपुरी में हुआ, जिसमें लगभग बीस हजार लोगों ने भाग लिया, उस सम्मेलन में यह तय किया है कि पूरे प्रदेश के जिस प्रकार से दलितों को भटकना पड़ रहा है जगह जगह, और इसमें हम पूरी तौर पे पैंसठ लाख मुसलमानों को भी अपने साथ जोड़ रहे हैं। हम मुसलमान भाइयों से भी, अगर हमारे यहाँ गुरु रविदास हैं तो उनके यहाँ पे जो ना बाबा शेख फरीद हैं।
विजय सिंह यादव कह रहे हैं कि वो दो हज़ार तेईस के विधानसभा चुनाव में डेढ़ करोड़ दलित आदिवासी वोट और अन्य पिछड़ा वोटों को मिलाकर एक नया समीकरण बनाने की कोशिश कर रहे हैं। साथ ही वो इस समीकरण में मुस्लिम वोटरों को भी साधने की कोशिश में जुटे हुए हैं। यदि भीम आर्मी अपने इस ऑपरेशन में सफल हो गई तो ये तीसरा मोर्चा मध्य प्रदेश की राजनीति में एक व्यापक परिवर्तन ला देगा। अब देखना होगा कि ये तीसरा मोर्चा बन पाता है या नहीं।